नमस्कार दोस्तों, आपका आपके अपने चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आज के यानी कि पाँच सितंबर के कुछ एक महत्वपूर्ण एजुकेशनल अपडेट्स के बारे में, जिसमें जो है वो आपके मेन अपडेट्स यहाँ पे रहेंगे। तो HPU PG के जो रेगुलर इक्विटेबल प्राइवेट री अपीयर के एग्ज़ाम्स हैं उनके रिगार्डिंग जो है वो अपडेट रहेगा। इसी के साथ HPU ऑनलाइन करेगा छात्रों की हर तरह की समस्याओं का समाधान, तो उसके रिगार्डिंग भी जो है वो अपडेट रहने वाला है। इसी के साथ सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी की जो बीएड फोर्थ राउंड की काउंसलिंग है उसके रिगार्डिंग भी जो है वो अपडेट आया हुआ है, तो उसके बारे में भी जो है वो बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी की बात करें तो सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी ने जो बीएड फोर्थ राउंड की काउंसलिंग होनी है उसके रिगार्डिंग जो काउंसलिंग शेड्यूल है वो जारी करा है। तो यहाँ पे जो भी जिनके भी 22 और उससे ज़्यादा मार्क्स हैं वो इस काउंसलिंग के लिए जो है वो एलिजिबल होंगे। और अभी जो है वो यहाँ पे जो सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी है वहाँ पे 210 सीटें जो है वो खाली रह गई हैं, जिसमें एससी की 20, एसटी की 31, ओबीसी की 29, जनरल की 106, ईडब्ल्यूएस की 24 सीटें जो है वो खाली रही हैं। और यहाँ पे जो ये काउंसलिंग है वो छः नौ दो हज़ार चौबीस यानी कि छः सितंबर को करवाई जाएगी। और ये जो सीटें हैं वो यहाँ पे आर्ट्स और कॉमर्स में खाली रही हैं। इसी के साथ जो यहाँ पे नॉन मेडिकल और मेडिकल हैं वहाँ पे 158 सीट्स जो हैं वो खाली रही हैं, जिसमें एससी में 16, एसटी में 16, ओबीसी में 27, यहाँ पे जो आपकी जनरल कैटेगरी है वहाँ पे 72, ईबीएस में 18 और अदर स्टेट्स में 9 सीट्स जो हैं वो खाली रही हैं। और इस काउंसलिंग में भी जो यहाँ पे एंट्रेंस एग्ज़ाम में जिनके 22 या उससे ज़्यादा मार्क्स हैं वो यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। यहाँ पे नॉन मेडिकल और मेडिकल की जो काउंसलिंग है वो सात सितंबर को आयोजित करवाई जाएगी। इसी के साथ जो मेडिकल स्ट्रीम है वहाँ पे 202 सीटें जो है वो खाली रही हैं, जिसमें एससी में 20, एसटी में 14, ओबीसी में 30, जनरल कैटेगरी में यहाँ पे क्या यहाँ पे जो आपकी सीटें हैं इक्यानवे, ईडब्ल्यूएस में 25 और अदर स्टेट्स में 22 सीटें जो है वो खाली रही हैं। तो जो भी स्टूडेंट हैं जिनके 22 और उससे ज़्यादा मार्क्स हैं वो इस काउंसलिंग में जो ये आपको डेट्स दी हुई है छः और सात, छः को आर्ट्स और कॉमर्स की, सात को मेडिकल और नॉन मेडिकल की काउंसलिंग जो है वो आयोजित करो, करवाई जाएगी। इसमें जो छात्र हैं उनको अपने जो डॉक्यूमेंट हैं वो साथ में लेके जाने पड़ेंगे, उनकी फ़ोटोकॉपी जो है वो छात्रों को यहाँ पे लेके जानी पड़ेगी, जिसमें जो है वो आपके एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट, बीएड का जो रिजल्ट आया था उसका प्रिंट आउट, टेंथ की मार्कशीट, प्लस टू की मार्कशीट, ग्रेजुएशन की मार्कशीट की फ़ोटोकॉपी, साथ में कैटेगरी की फ़ोटोकॉपी, आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी, हिमाचली बोनाफाइड सर्टिफिकेट और साथ में दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो ग्राफ जो है वो लेके जाने पड़ेंगे। इसी के साथ जो यहाँ पे करेक्टर सर्टिफिकेट है या गैप एफिडेविट है, दोनों में से जो भी यहाँ पे एप्लीकेबल है वो साथ में लेके जाना पड़ेगा। और काउंसलिंग की फ़ीस जो है वो पचास हज़ार रहेगी। और साथ में ही जिनको सीट्स मिल जाती हैं वहाँ पे जो फर्स्ट सेमेस्टर की फ़ीस है वो सैंतीस हज़ार छियावन रुपीज़ जो है वो यहाँ पे रहेगी। तो जो भी छात्र हैं वो इन कंसर्न डेट्स को जो है वो सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी में जाके काउंसलिंग अटेंड कर सकते हैं। नेक्स्ट अपडेट की बात करूँ तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका HPU से संबंधित रहेगा। तो अब HPU ऑनलाइन करेगा छात्रों की हर तरह की समस्याओं का समाधान। विद्यार्थी अपनी लॉगिन आईडी से टिकट अराइज करके जो है वो अपनी समस्या दर्ज करवा सकते हैं। हेल्प डेस्क के स्टाफ को तय सीमा के अंदर छात्रों की समस्याओं का निपटारा जो है वो करना होगा। तो हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी शिमला छात्रों की समस्याओं को दूर करने को नई व्यवस्था लागू करने की तैयारी में है। HPU के छात्र पोर्टल के माध्यम से जो छात्र हैं वो टिकट रेज कर सकेंगे और अपनी समस्या जो है वो यूनिवर्सिटी तक पहुंचा सकेंगे, जिससे जो यूनिवर्सिटी का हेल्प डेस्क है उसको जो है वो यहाँ पे उनकी समस्या का एक निश्चित समय में निपटान करना जो है वो होगा। शिकायत के बाद उन्हें बाकायदा शिकायत नंबर भी मिलेगा और ईमेल के माध्यम से जो यहाँ पे समस्या है उसका समाधान होगा। तो ये जो यहाँ पे व्यवस्था है वो HPU में जल्दी ही जो है वो यहाँ पे लागू होने जा रही है। तो यहाँ पे विद्यार्थियों को एग्जामिनेशन से रिलेटेड, रोल नंबर से रिलेटेड, उनके अवार्ड से रिलेटेड बड़ी ज़्यादा समस्याएँ रहती हैं, तो इनका जल्द ही जो है वो उनको निपटारा अब मिल जाएगा और छात्रों को यूनिवर्सिटी के चक्कर नहीं काटने पड़ेंगे। हेल्प डेस्क का स्टाफ रोज़ आने वाली समस्याओं को अपने स्तर स्तर पे जो है वो निपटाएगा, वहीं कॉल कर छात्रों का मार्गदर्शन भी करेगा। जटिल समस्याओं या शिकायत को संबंधित शाखाओं के जो यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल ऑफिसर्स हैं उनके पास भेजा जाएगा और जो यहाँ पे अधिकारी है वो उस पर उचित कार्रवाई जो है वो करेंगे। तो ये सिस्टम जल्दी ही HPU में जो है वो यहाँ पे लागू हो जाएगा। नेक्स्ट अपडेट की बात करूँ तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका HPU के जो पीजी के रेगुलर प्राइवेट इकाड्यूल और रीअपियर के एग्ज़ाम होने हैं वो कब तक होंगे। तो इस बार जो एग्ज़ाम है वो यहाँ पे जल्दी लग पड़ेंगे और नवंबर लास्ट और दिसंबर में जो एग्ज़ाम है वो आयोजित हो जाएंगे। पहले दिसंबर और जनवरी मंथ में एग्ज़ाम आयोजित होते थे, लेकिन अभी जो है वो नवंबर लास्ट और दिसंबर में एग्ज़ाम आयोजित हो जाएंगे और इनके रिगार्डिंग जो एग्जामिनेशन फॉर्म है वो आप लोगों को अक्टूबर लास्ट में देखने को मिल जाएंगे। बाकी जो भी रिजल्ट है वो भी अक्टूबर में आने जो है वो स्टार्ट हो जाएंगे। बाकी इसके रिगार्डिंग जो भी अपडेट आएगा मैं आप लोगों को ज़रूर जो है वो इन्फॉर्म करूँगा। तो दोस्तों ये हमारे आज के कुछ एक अपडेट्स। अगर आपको यहाँ पे फिर भी कोई डाउट है, आपकी कोई क्वेरी है, तो आप लोगों ने मेरे telegram group को ज्वाइन कर लेना है, जिसका लिंक जो है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो जैसे ही आप लोग मेरे telegram group को ज्वाइन करोगे उसके बाद जो भी आपका डाउट या क्वेरी होगी उसके रिगार्डिंग आप लोगों ने वहाँ पे मुझे पर्सनली मैसेज कर देना है, जहाँ पे मैं आपके डाउट या क्वेरी को दूर करने की पूरी कोशिश जो है वो करूँगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। तो ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।